तो लास्ट क्लास क्या क्या पढ़ा? पहले वो देख लेते हैं एक बार शॉर्ट में रिएक्शन का नाम पे ही। पहले हम लोग Acid और Base का बारे में पढ़ा। जो Acid क्या होता है? सोर इन टेस्ट होता है Base बीटर होता है मतलब फीका होता है। डिफरेंस बिटवीन को स्किप किया क्योंकि लास्ट में देखेगा। फिर हम लोग पढ़ा इंडिकेटर का तरफ़, जैसे उसमें से एक है लिटमस पेपर। अगर लिटमस पेपर को Acid में डुबाएगा तो क्या होगा ये? ब्लू टू रेड, ये फॉर Acid है। और रेड टू ब्लू होगा फॉर Base, कोई डाउट?
नहीं।
कैसे याद रखना B for base so red to blue, B for blue फिर बी फॉर Base, ठीक है। फिर हम लोग कुछ सिंथेटिक इंडिकेटर का बारे में पढ़ा, जैसे कि फेनोप्थेलिन, मिथाइल ऑरेंज, ये सब के बारे में। लिटमस सोल्यूशन भी एक पर्पल डाई है जो लीचन प्लांट से एक्सट्रैक्ट किया जाता है। और some other natural indicators are like red red cabbage leaves, turmeric, coloured petals of flowers, ये सब। तो Acid Base इंडिकेटर क्या है? जिससे हम लोग को Acid और Base का पता चलता है। ये क्वेश्चन नंबर वन स्किप कर सकता है, कल समझा दिया था। ये कुछ कुछ का माने Acid और Base में कौन सा कलर आता है उसका बारे में है, जैसे कि रेड रेड लिटमस का, ब्लू लिटमस का भी ऊपर बता दिया। फेनोप्थेलिन Acid में कलरलेस हो जाता है, Base में पिंक होता है। मिथाइल ऑरेंज Acid में रेड हो जाता है, Base में येलो हो जाता है। सेम टर्मरिक Acid में येलो होता है और Base में रेड होता है। और रेड कैबेज येलो में रेडिश और पिंक किस टाइप का होता है और Base में ग्रीनिश या येलो इस टाइप का होता है, ठीक है। तो वही नेचुरल वो है जो नेचर के थ्रू नेचर में पाया जाता है। सिंथेटिक वो है जो मैन मेड है, जैसे कि phenolphthalein and methyl orange. Olfactory क्या था? जिसमें ऑर्डर से पता चलता है, जब ऑर्डर चेंज हो जाता है, जैसे कि वेनिला, क्लोव एंड ऑनियन, ठीक है। फिर ये एक्टिविटी पढ़ाया था। एक्टिविटी में क्या पढ़ा था? जब भी एक मेटल को Acid में डालता है तो कौन सा गैस रिलीज होता है
हाइड्रोजन।
और कैसे पता चलेगा ये हाइड्रोजन गैस है?
हाइड्रोजन।
बबल्स अगर पॉप साउंड करेगा तो।
हाँ, अगर बर्निंग कैंडल सामने लाता है वो पॉप साउंड रिलीज करता है, यानी कि वो हाइड्रोजन गैस है। बबल्स फॉर्म हुआ ड्यू टू सोप सोल्यूशन, यहाँ सोप सोल्यूशन है इसलिए बबल्स फॉर्म हुआ। तो सोप सोल्यूशन का मेन कारण वही था रखने का कि हाइड्रोजन गैस जब रिलीज हो वो सोप सोल्यूशन फॉर्म हो, मतलब बबल्स फॉर्म हो, ठीक है। तो इसको डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन का तरह ही पढ़ सकता है।
ठीक है।
देखो मेटल प्लस Acid, ये मेटल क्या कर रहा है? हाइड्रोजन को डिस्प्लेस कर रहा है, तो हाइड्रोजन गैस बन रहा है और यहाँ पे Z N C L two, ठीक है। एक सेकेंड,
ठीक है।
ठीक है। Same H two S O four के साथ है, zinc plus H two S four, ठीक है। जिंक क्या क्या हाइड्रोजन को डिस्प्लेस किया था। अब किस किस को रिएक्टिविटी सीरीज याद है चैप्टर वन से? सबसे पहले क्या था?
याद रख।
पोटेशियम, फिर
Potassium, sodium, sodium,
sodium,
magnesium,
calcium, magnesium,
aluminium,
फिर फिर
सर जिंक.
फिर
आयरन लीड हाइड्रोजन।
अच्छा एल्यूमिनियम और जिंक का बीच में कार्बन था, हम बताया था ना, याद है?
हाँ हाँ वो नॉन
फिर लीड और इसका बीच में क्या आएगा? हाइड्रोजन। उसके बाद क्या आएगा?
hydrogen.
Copper,
Copper mercury go silver gold.
silver और नीचे जाके गोल्ड। कोई डाउट? वेरी गुड। अब तुम देख सकता है कौन कौन सा मेटल हाइड्रोजन का ऊपर है? Lead, iron,
सभी आवाज़
Potassium sodium calcium
zinc, aluminium, magnesium, calcium, sodium, potassium. तो they are more reactive than hydrogen. तो ऑब्वियस सब बात है, क्या वो लोग हाइड्रोजन को डिस्प्लेस करेगा?
हाँ।
करेगा।
पर उसका नीचे का डेफिनेटली हाइड्रोजन को डिस्प्लेस,
नहीं करेगा।
पर अंडर सर्टेन सर्कमस्टेंसेस ये भी डिस्प्लेस कर सकता है, बाद में आएगा, मिल जाएगा, ठीक है, ओके,
ओके।
वो पता चल जाएगा, पर यूजुअली या नहीं करेगा, पर अंडर सर्टेन सर्कमस्टेंसेस करेगा। जैसे कि तुम कॉपर वेसल में भी जंग लग सकता है, कॉपर वेसल खराब हो सकता है, टॉक्सिक हो सकता है जब कोई तुम सामान ज़्यादा लंबा समय तक रखता है, अचार वचार रख दे तो। तो test for presence of hydrogen के हम बता दिया, ये रूल बता दिया। फिर मेटल विद बेस बताया था, ये पर्टिकुलरली जिंक और एल्यूमिनियम का ध्यान रखना है, ये हम कल करेक्शन भी करवाया था, प्लस एन ए टू आता है, ठीक है।
हाँ।
और ये फॉर्मेट ध्यान रखना, चैप्टर थ्री में भी ये आएगा। डन, क्लियर,
हाँ।
हाँ।
ओके। फिर how do metal carbonates and metal hydrogen carbonate react with water, तो ये भी हम लोग कल किया ही था। मेटल कार्बोनेट जब भी Acid के साथ रिएक्ट करता है वो carbon dioxide and water ये दो चीज रिलीज करता है।
कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर।
What
hello hello hello,
sir आ रहा है आवाज़ आ रहा है।
हाँ, तो जब भी मेटल कार्बोनेट Acid के साथ रिएक्ट करता है वो क्या रिलीज करता है? कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर। अब बचा सॉल्ट का बारी। अब तो कार्बोनेट और हाइड्रोजन मिलके क्या बना दिया? कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर। अभी सोडियम और क्लोरीन ही बचा, तो Na और Cl मिलके क्या बनेगा? NaCl, कोई डाउट? ठीक है,
हाँ।
बस वही था। तो हम लोग यही मिला, जब भी कोई मेटल कार्बोनेट आएगा Acid के साथ, ये कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर फिक्स्ड है। अब यहाँ बनेगा वो सॉल्ट, ठीक है,
ठीक है।
यहाँ से मेटल और यहाँ से नॉन मेटल, बस ये दो ही उठाना है सॉल्ट बनाने के लिए, कोई डाउट?
नहीं।
फिर ये भी बता दिया था जब एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड पास होता है तो क्या होता है, तो जब कार्बन डाइऑक्साइड पास करेगा लाइम वाटर से ये कैल्शियम कार्बोनेट बनेगा। पर जब एक्सेस कार्बन डाइऑक्साइड मतलब कार्बन डाइऑक्साइड को रोका नहीं हम लोग, पास करते जा रहा है, पॉज नहीं किया, तो यानी कि जो भी प्रोडक्ट फॉर्म हुआ उसमें भी कार्बन डाइऑक्साइड पास होगा। तो जब कार्बन डाइऑक्साइड पास हुआ तो ये कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट बना, which is soluble in water, ठीक है।
और कैल्शियम कार्बोनेट एक वाइट प्रेसिपिटेट था जो पानी के नीचे रह गया, जैसे सैंड पानी में नीचे बैठ जाता वैसे ही। तो कैल्शियम कार्बोनेट एक प्रेसिपिटेट था जो बैठ गया पानी में, पर कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट क्या है, ये वाटर में सोल्यूबल है, मतलब घुल गया। डन।
डन।
ये ये छोटा छोटा चीज याद रखना, एमसीक्यू में या कहीं कहीं डाल देता है असर्शन रीजन में। कैल्शियम कार्बोनेट व्हाइट प्रेसिपिटेट है, वो सोल्यूबल नहीं है, जबकि कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट सोल्यूबल है, वो प्रेसिपिटेट नहीं है, ठीक है। ये छोटा छोटा की पॉइंट है जो एमसीक्यू में which of the following is correct, incorrect, assertion reason कैसे भी डाल सकता है। डन। तो वो एग्जामिनर का ऊपर है, तो तुमको बस की कॉन्सेप्ट ध्यान रखना है।
हाँ भैया।
तो लाइमस्टोन, मार्बल और चौक कैल्शियम कार्बोनेट का एक फॉर्म है। अब देखो आज स्टार्ट करा न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, ठीक है। तो न्यूट्रलाइजेशन का, न्यूट्रल का मीनिंग क्या होता है?
ना पॉजिटिव ना नेगेटिव।
ना हाँ वो
ना पॉजिटिव ना निगेटिव। फॉर एग्जाम्पल हम लोग कुछ झाल खा लेता है तो क्या करता है?
पानी पीता है।
पानी पीता है।
पानी पीता है। पानी से भी ना हो तो कोई चीनी खाता है या मीठा चीज खाता है, ताकि झाल को न्यूट्रलाइज कर सके, हाँ या ना?
हाँ।
मतलब झाल का ठीक ऑपोजिट चीज खाया हम, है ना?
हाँ।
यहाँ पे भी वही केस है। अब अगर एक Acid को न्यूट्रलाइज करना हो तो हम लोग Acid में क्या मिला था? Base, ठीक है, ताकि न्यूट्रल बने, ऐसा सॉल्ट बने जो न्यूट्रल है, ना Acid ना Base, कोई डाउट? तो देखो the reaction between an acid and a base to give salt and water is called neutralization reaction. Definition में कोई डाउट?
नहीं।
नहीं सर।
तो देखो, तो Acid प्लस Base हमको देता है सॉल्ट प्लस वाटर। हम फिर से बोलता है यहाँ भी डबल डिस्प्लेसमेंट ही चलेगा, तुमको देखने में लगेगा जो अलग है पर नहीं है, डबल डिस्प्लेसमेंट ही। हाँ, अब देखो एक एग्जांपल लेता है Acid का HCl, Base का लेता है NaOH। अब बताओ क्या Na मेरा मेटल है यहाँ पे?
पीछे।
अगर हम आयन्स में डिस्प्लेस करें, ये है H plus, ये Cl minus, है ना,
हाँ।
यहाँ पे ये Na plus, ये OH माइनस। हम दोबारा एक्सप्लेन कर रहा है ताकि राघव को समझ में आए, इसलिए डिटेल जा रहा है। अब तुम देखो इतना हमको मालूम है, ऑब्वियस बात है सोडियम ज्यादा रिएक्टिव मेटल है because sodium top में है, है ना।
हाँ।
तो सोडियम क्या करेगा, डेफिनेटली जाके हाइड्रोजन का जगह लेगा और हाइड्रोजन को धक्का मार के निकाल देगा, और क्या बनेगा, NaCl। कोई प्रॉब्लम?
अब बेचारा हाइड्रोजन रोता रोता हुआ इधर आएगा और देखेगा OH भी अकेला है, तन्हा है। तो हाइड्रोजन किसके साथ पेयर करेगा? OH के साथ। यानी कि क्या बन जाएगा? ए एच एच ओ एच यानी कि वो है क्या? वाटर ही तो है। कोई डाउट तो हुआ ना डबल डिस्प्लेसमेंट
हुआ।
तो जहाँ भी OH होता है वो क्या फॉर्म करेगा?
H two
H2O.
H two O ऐसा, ये ऐसा नहीं हर केस में होता ही है। 99 परसेंट केसेस में होता है 90 परसेंट केसेस में होता है। एक दो केस आएगा जहाँ पे सिर्फ़ हाइड्रोजन आता है। मे बी ज़्यादा ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है या जो भी कुछ हम उल्टा बोल दिया, पर कुछ होता है। मिल जाएगा धीरे धीरे एक एक एग्जाम्पल और इलेवन में ज़्यादा डिटेल्स में मिलेगा। टेंथ में उतना डिटेल्स नहीं है। तो फ़िलहाल वैसे ही याद रखो जो ओ OH होने से वाटर बनता है। टेंथ का प्री टेक्स्ट में। अब देखो तो ये देखो ये था Acid ये था NaOH और हम लोग का बना सोडियम क्लोराइड। कोई बता सकेगा सोडियम क्लोराइड क्या है हम लोग का डे टू डे लाइफ में?
नमक। टाटा नमक।
नमक, यानी कि कॉमन सॉल्ट ठीक है?
इसको कॉमन सॉल्ट लेने का कोई रीजन होगा क्या पर्टिकुलर?
हमसे कुछ दब गया क्या बटन? वेट ठीक है।
सर
हाँ बोलो।
NaCl को कॉमन सॉल्ट लेने का कोई पर्टिकुलर रीजन होगा?
नहीं समझा, क्या बोला? अरे कॉमन सॉल्ट इसलिए बोलता है because हम लोग खा रहे हैं डे टू डे लाइफ में, इसलिए कॉमन सॉल्ट जो हम लोग खाता है यूजुअली उसको नाम NaCl नाम दिया because उसमें सोडियम और क्लोरीन है।
NaCl को हम लोग एडिबल हाँ।
और कॉमन सॉल्ट इसलिए दिया because बहुत सारा सॉल्ट होता है। तो कॉमन सॉल्ट मतलब क्या? जो हम लोग डे टू डे लाइफ में डे टू डे लाइफ में यूज़ कर रहा है, खा रहा है, इस्तेमाल कर रहा है, इसलिए कॉमन सॉल्ट। बेकिंग सोडा भी एक सॉल्ट है, वॉशिंग सोडा भी एक सॉल्ट है, पर थोड़ी उसको हम लोग नमक से कंपेयर करेगा, ठीक है? तो कॉमन आगे इसलिए लगाया मतलब जो हम लोग डे टू डे लाइफ में यूज़ कर रहा है, अपना मतलब यूजुअली यूज़ करता है, बिना सॉल्ट के हम लोग का काम नहीं बनता, इसलिए कॉमन सॉल्ट।
ठीक है सर।
कोई डाउट?
नहीं।
बस हम ये लॉजिक दे पाएगा और क्या दे पाएगा। तो तुम देखो Acid प्लस Base बन रहा है सॉल्ट प्लस वाटर, तो ये यहाँ पे नया फॉर्मूला बन गया डबल डिस्प्लेसमेंट से ही। तो जब भी Acid और Base होगा, ये तो कंफर्म है, ये दो कट के बन गया वाटर, तो बचा Na और Cl, तो ये क्या बनेगा NaCl, कोई डाउट? और ये एक न्यूट्रल सॉल्ट है, ठीक है, तो बन गया ना Acid और Base मिलकर न्यूट्रल।
सर अगर रियलिटी में HCl और NaOH को मिलाए तो हम बना लेगा सॉल्ट घर में।
हाँ डेफिनेटली, ये हम क्लास में दिखाया भी था करके, हालाँकि प्रॉपरली नहीं हुआ था एक्सपेरिमेंट because बहुत क्राइटेरिया मैटर करता है, पर हम करके दिखाया था ये चीज़, ठीक है। ऐसा नहीं है बहुत ह्यूज मात्रा में नमक बनेगा, वैसा कुछ भी नहीं है, डिपेंड करेगा तुम कितना मात्रा में सोल्यूशन ले रहे हो।
ठीक है।
अब नेक्स्ट और एक एग्जांपल लेते हैं। Suppose H two S O four plus M G O H bracket में टू। अब देखो हमको मालूम है ओ एच और हाइड्रोजन गायब होके क्या बनेगा?
वाटर।
अब बच्चा एम जी और एस ओ फोर
SO4
M G S O four
तो ये क्या बनेगा? M G S O four. कोई डाउट?
नहीं।
पक्का?
पक्का।
तो तुम देख सकते हो नोट्स में यही एग्जाम्पल कुछ दिया हुआ है। अच्छा डिटो सेम एग्जाम्पल ही है। और देखो हम बैलेंस हम नहीं कर रहा, बैलेंस तुम लोग का ड्यूटी है। एन वाला बता दिया और एम जी ओ एच टू वाला बता दिया, कोई डाउट? क्लियर?
पहला वाला तो बैलेंस्ड है भी वैसे ही।
पहला वाला पहले से ही बैलेंस है, दूसरा वाला तुमको बैलेंस करना पड़ेगा। और कुछ नहीं, देखो हाँ वाटर में हम यहाँ पे बैलेंस किया हुआ है, तुम लोग को करना पड़ेगा, हम बोर्ड में नहीं करवाया था ना।
दूसरा वाला भी तो है आप टू एच टू लिखा है ना।
डन। तो किसी को न्यूट्रलाइजेशन में डाउट है, क्योंकि न्यूट्रलाइजेशन समझ गया तो ये आगे का इजी है।
डन।
तो न्यूट्रलाइजेशन पहले बोलो, कोई डाउट? Acid और Base मिलके सॉल्ट प्लस वाटर बनाया, कोई डाउट?
नहीं सर।
सबको क्लियर है ये? दिया प्राची रजनी।
हाँ सर। हाँ सर।
अब दो reaction of metallic oxide, next topic वही है। Reaction of metallic oxide with acid, ये पर्टिकुलर एक्टिविटी याद रखना, इससे क्वेश्चन आता है एग्जाम में।
आपका पीडीएफ नहीं दिख रहा है।
हाँ हम व्हाइट बोर्ड ही शेयर किया है। अब दो मेटेलिक ऑक्साइड क्या होता है, कौन बता सकेगा?
ओ।
क्या है मेटेलिक ऑक्साइड या एग्जाम्पल? दो टर्म, एक दो metal metallic oxide मतलब मेटल ऑक्साइड।
Sir M G O
Corrosion sir.
क्या
कोरोडेड मेटल कोई भी।
हम वैसे नहीं बोल रहा, हाँ ठीक है काइंड ऑफ, पर जरूरी नहीं हर बार करोड़ ही हो।
आयरन वगैरह।
नॉन मेटल ऑक्साइड, तो एक एग्जांपल बताओ मेटल ऑक्साइड और नॉन मेटल ऑक्साइड का।
metal oxide का M G O
हाँ जिसमें एक मेटल और ऑक्सीजन हो, यानी कि एमजी हो, कोई डाउट? तो वैसे नॉन मेटल ऑक्साइड
sir H two O
या फिर carbon dioxide,
Carbon dioxide.
Sulphur dioxide, ठीक है। तो यानी मेटल ऑक्साइड में एक मेटल और ऑक्सीजन रहता है, नॉन मेटल ऑक्साइड में नॉन मेटल और ऑक्सीजन रहता है, कोई डाउट? सिंपल वही नहीं, एच टू भी नॉन मेटल ऑक्साइड है डेफिनेटली, पर वो न्यूट्रल है, तो उसको अलग, हाइड्रोजन बहुत एक, हाइड्रोजन को अलग ही पोजीशन में बैठाया जाता है पीरियडिक टेबल में।
H two O नहीं हो
हम लोग टॉप में पढ़ रहा वन में, पर हाइड्रोजन एक्चुअली अलग से बैठाया जाता है, because hydrogen का बहुत सा प्रॉपर्टी है जो मेटल के साथ भी मिलता है, नॉन मेटल के साथ भी मिलता है, तुमको ऐसा देखने को मिलेगा। तो हाइड्रोजन का एक अलग स्टडी पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है, हाइड्रोजन एक अलग तरह का एलिमेंट है। फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन में एच प्लस लिखता है तो वो मेटल का तरह हो गया, पर वो एच टू फॉर्म करता है जो कि नॉन मेटल का तरह हो गया, जैसे क्लोरीन गैस, ऑक्सीजन गैस। तो हाइड्रोजन में नॉन मेटल का और मेटल का दोनों का प्रॉपर्टीज तुमको देखने को मिलता है, मतलब ग्रुप वन एंड ग्रुप सेवनटीन दोनों का प्रॉपर्टीज देखने को मिलता है। तो वो एक अलग ही उसमें जाएगा। अब देखो हम लोग यहाँ पढ़ने वाला मेटल ऑक्साइड विथ Acid, ठीक है, क्लियर।
एक्सेप्शन है हाइड्रोजन।
हाँ।
अब चलो एमजीओ का एग्जांपल ले लेते जब तुम लिए एमजीओ प्लस एचसीएल को बता सकते प्रोडक्ट क्या आएगा?
M G C L.
M G C L two, because magnesium का वैलेंसी टू आता है। और बच्चा एच
हाँ हाँ।
एच टू ओ आएगा।
और ओ, तो ये क्या बनेगा? वाटर बनेगा।
एच टू ओ।
तो क्या ये वाटर बन गया?
हाँ।
कोई डाउट? डबल डिस्प्लेसमेंट ही लगा। पर क्या कोई सिमिलरिटीज नजर आ रहा है इसमें और इसमें? कोई सिमिलरिटीज नजर आ रहा है?
वाटर।
में डबल डिस्प्लेसमेंट है।
और दोनों में एक Base का इस्तेमाल हुआ है, सॉरी दोनों में एक Acid का इस्तेमाल हुआ है, है ना?
हाँ।
दोनों में वाटर फॉर्म हुआ है और दोनों में एक सॉल्ट फॉर्म हुआ है, हाँ या ना?
हम्म। हाँ।
कोई डाउट? ऐसा तो नहीं है अगर तुम एम जी ओ एच लेता तो भी तो M G C L two बनता, हाँ या ना? अगर तुम यहाँ M G O H two लेता तो भी M G C L two बनता है, नहीं बनता? हमको तो मतलब मेटल से है,
हाँ।
बनता।
मैग्नीशियम से है। मैग्नीशियम और क्लोरीन मिलके क्या बनता है? M G C L two तो बनता। तो यानी बस फर्क यही है, इस बार एम जी ओ एच का जगह एम जी ओ है, है ना? ठीक है,
ठीक है।
मतलब फॉर्मेट सेम है। तुम देखिएगा Acid, अरे हम जगह क्यों बदलते हैं, Acid और Acid, सॉल्ट और सॉल्ट, वाटर और वाटर, बस एक चीज बदला, क्या बदला? M G O H two का जगह एम जी ओ ए, हाँ या ना?
हम्म।
यहां से हम ये बोल सकता है ऊपर में M G O H two base था, पर नीचे एम जी ओ है, वो Base का जगह लिया है, यानी क्या बोल सकते हैं एम जी ओ बेसिक का तरह बिहेव कर रहा है, तभी तो सॉल्ट प्लस वाटर फॉर्म हुआ है, है ना? ये Acid, ये सॉल्ट, ये वाटर, तो ऑब्वियस बात है ये किसका जगह लिया है? Base का जगह लिया है ना।
हाँ।
तो यहाँ से ये पता चलता है कि M G O is basic in nature, यानी कि metal oxide are basic in nature, no doubt.
नहीं।
तो metal oxide are basic oxides,
double displacement भी हुआ है।
भैया समझ में नहीं आया।
यहाँ से पता चलता है। क्या समझ नहीं आया बताओ फिर से।
तुम ये देखो, हम यहाँ पे भाई एच सी लेता है, ये बनता है M G C L two. तो ये वाला तो क्लियर है ना, ये न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन है ना, क्या था, एक acid एक Base सॉल्ट वाटर, कोई प्रॉब्लम? ठीक है इतना में है ना राघव?
हाँ भैया।
अब तुम देखो नीचे वाला में भी वही किया, हम क्या किया, just M G O H two का जगह एम जी ओ लिया, बाकी डिट्टो सेम है। देखो बैलेंसिंग ब-, बदल जाएगा, ऑब्वियस बात है, हम बैलेंस नहीं कर रहे, बैलेंसिंग बदलेगा, बाकी सब डिट्टो सेम है प्रोडक्ट में। यानी कि अभी भी एक acid ले रहा है, एक सॉल्ट बन रहा है, एक वाटर बन रहा है, बस फर्क कितना है, Base का जगह हम लिया एम जी ओ, यानी कि हम ये बोल सकते हैं कि एम जी ओ Base का जगह लिया है पर प्रोडक्ट सेम आया है, मतलब एम जी ओ Base का तरह बिहेव किया है, यानी कि एम जी ओ क्या है, बेसिक इन नेचर है, यानी कि वो बेसिक ऑक्साइड है, कोई डाउट? Because उसने acid plus base imply salt plus water उसी रिएक्शन को फॉलो किया है, यानी कि एम जी ओ भी बेसिक का तरह बिहेव कर रहा है, कोई डाउट? क्लियर? ओके,
हम्म।
तो यहाँ वही देखो सी यू ओ का एग्जाम्पल है जो कि ब्लैक इन कलर है, जब acid के साथ रिएक्ट करवाया क्या बना, C U C L two plus water.
हाँ सर।
याद रखना C U C L two copper chloride क्या, ब्लू ग्रीन कलर, एग्जाम में कलर पूछता है। तो we observe that the colour of copper oxide turns blue green due to the formation of copper two chloride. और यहाँ पे भी देखो ये acid है, ये सॉल्ट है, ये वाटर है, तो डेफिनेटली कॉपर ऑक्साइड क्या है, बेसिक ऑक्साइड। तो यहाँ से पता चलता है Metallic oxide और बेसिक ऑक्साइड।
Basic.
डन। यहाँ पे दो एग्जाम्पल और ऐड कर दिया, जिसमें से पहला हम बता चुका, तुम लोग दूसरा देखो, सेम एल्यूमिनियम ऑक्साइड को एच टू एस ओ फोर के साथ करवाया, कहानी वही है, एल्यूमिनियम सल्फेट प्लस वाटर, ये एल्यूमिनियम और ये एस ओ फोर मिलके एक कंपाउंड बना दिया, कोई डाउट?
Done.
क्लियर?
क्लियर.
तो comparing two with one, obviously ये रहा टू और वन देखो ये रहा, तो देखो खाली Base का जगह क्या आया है, मेटल ऑक्साइड, तो यानी कि मेटल ऑक्साइड और बेसिक इन नेचर।
Metal oxide.
तो देखो मेटल ऑक्साइड और बेसिक इन नेचर। अब एग्जाम में वन मार्क पूछ सकता है why metal oxide are basic in nature, तो क्या बोलेगा, क्योंकि हम लोग को पता चल रहा है, देखो the reaction between metal oxide and acid to give salt and water is similar to the reaction of base with an acid, है ना सिमिलर। मेटल ऑक्साइड का acid के साथ जो रिएक्शन है वो है वो Base और acid का रिएक्शन के साथ सिमिलर है। सिंस acid और acid सेम हुआ, so metal oxides are basic oxides. कोई डाउट?
ठीक है, हम फिर से बोल रहे हैं बाहर करने का
नहीं सर।
ठीक है।
चीज नहीं, अभी दिमाग में बैठ जाएगा। कि क्यों मेटल ऑक्साइड को बेसिक ऑक्साइड बोलता है, because the reaction between metal oxide and basic oxide, metal oxide and acid is similar to the reaction between base and acid to give salt and water. अब तुम वो पहले लिखो बाद में लिखो, तुम्हारा चॉइस है। तो सिंस दोनों रिएक्शन सिमिलर है तो ऑन कंपेयरिंग हम लोग को पता चलता है मेटल ऑक्साइड बेस का तरह बिहेव कर रहा है। कोई डाउट? क्लियर है सबको?
हाँ।
आगे बढ़े,
हाँ।
दिया, ठीक है।
हाँ भैया। हाँ।
अब ये फॉर्मूला भी काफी फेमस है, फेमस तो क्या ही बोलेगा हम, मतलब तुम देख सकते हो बहुत सिमिलर कंपाउंड आ रहा है नहीं आ रहा है। क्या ये रिएक्शन पहले नहीं मिला है? What happens when carbon dioxide is passed through lime water?
मिले।
हाँ या ना?
हाँ।
हाँ।
तो ये कैल्शियम कार्बोनेट क्या व्हाइट प्रेसिपिटेट है, तो ये ऑलरेडी सिमिलर रिएक्शन है। तुम देख सकता है क्या कार्बन डाइऑक्साइड मेरा नॉन मेटल ऑक्साइड है
एसिडिक की तरह काम कर रहा है।
और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड ये है बेस, ये बन गया सॉल्ट, ये बन गया वाटर। देखो इसको बाद में आता है, ये base plus something give salt plus water. पर हमको मालूम है ये किसके साथ सिमिलर है, बेस प्लस एसिड के साथ। तो कार्बन डाइऑक्साइड कैसा बिहेव करेगा? एसिडिक जैसा।
ऐसे देख।
Acidic
so non metal oxide क्या हुआ? एसिडिक।
ऐसे।
Acidic in nature.
तो जहां metal Oxide basic oxide है, नॉन मेटल एसिडिक ऑक्साइड है। और ये chapter two, chapter three, chapter four तीनों में काम आएगा, इवन चैप्टर फाइव। हालांकि चैप्टर फाइव तो तुम लोग का है नहीं अभी पीरियोडिक टेबल, तो वो स्किप छोड़ो, वो सेवा में बता देगा। पर chapter two, chapter three, chapter four ये तीनों में काम आएगा, तो याद रखना मेटल ऑक्साइड बेसिक होता है और नॉन मेटल ऑक्साइड एसिडिक होता है, ठीक है। तो सेम कहानी, why they are called acidic oxide same, because the reaction between non metal oxide and base to give salt and water is similar to the reaction between acid and base. तो बेस और बेस गया तो नॉन मेटल ऑक्साइड क्या हुआ? Acid. कोई डाउट?
नहीं सर।
तो देखो neutralisation, non metal oxide metal oxide, ये रिएक्शन जुड़ा हुआ है। न्यूट्रलाइजेशन क्या था? Acid प्लस बेस मिलकर सॉल्ट प्लस वाटर बनता है। फिर मेटल ऑक्साइड में क्या पता चला? जब मेटल ऑक्साइड बेसिक ऑक्साइड होता है। और नॉन मेटल ऑक्साइड में क्या पता चला? जब वो लोग एसिडिक ऑक्साइड होता है। यहाँ तक देख लो, किसी को कोई डाउट है क्या? एक बार फटाफट।
भैया
हाँ,
आप जो ग्रुप में फाइल भेजा उसमें दस पेज है क्या?
हम जो सेंड किया उसमें कितना पेज है?
दस पेज ही दिखा रहे हैं मेरा में।
हम गलत पीडीएफ भेजा क्या?
क्योंकि इसमें आपका थर्टी टू दिखा रहा है।
हाँ थर्टी टू पेज है, दस पेज का तो डेफिनेटली नहीं है। हम गलत पीडीएफ भेज दिया, हम सही पीडीएफ भेज देगा।
तो उसमें दस पेज।
हम गलत पीडीएफ भेजा, आधा वाला भेज दिया वो गलती से।
ठीक है।
पहले आधा बनाया हुआ था ना, लास्ट टू लास्ट ईयर।
ओ ठीक।
फॉरवर्ड करेगा। हम एक्चुअली किसी का चैट से ही फॉरवर्ड किया है, तो किसी का चैट में हम गलती से भेजा हुआ होगा आधा, पुराना चैट से। चलो हम फॉरवर्ड।
क्योंकि हम लोग का सॉल्ट तक ही आ रहा है। सॉल्ट वाला पोर्शन नहीं आ रहा है यूटी में।
हाँ सॉल्ट सॉल्ट वाला पोर्शन नहीं आ रहा ना
हाँ यूनिट टेस्ट में नहीं आ रहा।
यार। What do all acids and base have in common? तुम लोग स्क्रीनशॉट लेते हैं ना, because यहाँ पे भी हम एक करेक्शन करवाएगा।
सब आ रहा है।
हम क्लास में करवाया था, फिर मेरा पीडीएफ था इसलिए हम चेंज नहीं कर पाया। यहाँ पे भी हम करेक्शन करवाएगा। ये एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे अच्छा केस स्टडीज बन सकता है। चलो neutralization, metal oxide and acidic oxide, किसी को कोई डाउट? आगे बढ़े, डन। कृपा करके पेज ट्वेंटी टू खोल लो एक बार, पेज ट्वेंटी टू खोल लो। अब देखो, why should curd and sour substance not be kept in brass and copper vessels, यानी कि दही या कोई भी सोर सब्सटेंस को कॉपर या ब्रास वेसल में नहीं रखना चाहिए। चलो कॉपर वेसल का एग्जांपल लेता है, तो कॉपर एक मेटल है, है ना?
हाँ।
है।
कॉपर किसके साथ रिएक्ट करेगा? Acid के साथ।
Acid.
तो देखो हम क्या लिखा है आंसर में, वही लिखा है, curd and other substance should not be kept in brass and copper because this contains acids which can react with both, sorry, which can react with the metal of the brass और कॉपर।
हाँ।
ब्रास में जो मेटल होता है उसके साथ या कॉपर के साथ रिएक्ट कर सकता है तो फॉर्म टॉक्सिक सॉल्ट। तो जो सॉल्ट बनेगा वो टॉक्सिक होगा, जिससे हम लोग को फूड पॉइजनिंग हो सकता है। कोई doubt? Due to the reaction between that metal and curd, यानी कि दही या जो भी सोर्स सब्सटेंस है, जो भी सॉल्ट फॉर्म होगा वो टॉक्सिक होगा, जो हम लोग को ही नुकसान पहुंचाएगा। कोई डाउट? सबको क्लियर है?
हाँ।
यहाँ आके किसी के मन में कोई सवाल नहीं आया?
आयरन के साथ क्यों नहीं रिएक्ट करता?
अरे आयरन के साथ भी करेगा। हम लोग का ग्लास में, हम लोग का घर में जो ग्लास है वो स्टील का है।
हम लोग के तो दिमाग में नहीं आया आप
बोलो, बाटी ये सब स्टील का है। बोलो बोलो। सवाल आया कोई यहाँ से ये आंसर पढ़ने के बाद?
हम लोग के दिमाग में तो नहीं आया आप ही बता दीजिए।
हम थोड़ा देर पहले बताया था कि कॉपर तो हाइड्रोजन का नीचे होता है, है ना?
एक्सेप्शन।
तो क्या copper, since copper is less reactive than hydrogen, तो हाइड्रोजन और कॉपर का बीच ज़्यादा फर्क नहीं है, बहुत कम फर्क है रिएक्टिविटी का, पर है तो लेस, फिर भी रिएक्ट किया क्यों? इसका जवाब हम देते हैं, नीचे लिखा हुआ है, बस समझा हुआ रहना, अगर एग्जाम में किसी तरीके से पूछे तो तुम लिख सके, ये बाय हार्ट करने का नहीं है। अच्छे से देखो इधर देखो, यहाँ हम लिखी था, but in page 20 we have seen in chapter 1 that less reactive metal do not displace high reactive, but in page number 22 question 1 copper displaces hydrogen in an acid, जो कि कर्ड। क्यों? देखो, because there is less difference in the reactivity of copper and hydrogen, क्यों वो लोग दोनों क्लोज है almost, so it can be overcome by the difference in the temperature. दही ठंडा होता है नहीं होता है, है ना? दही का तापमान तो ठंडा होता है, no doubt.
हाँ।
Plus duration of contact with the oxidative nature of acid, यानी कि दही को कितना लंबा समय तक रखा है, तुम थोड़ा देर के लिए रख रहा कोई बात नहीं, यानी कि इमीडिएटली वो ऐस-, ऐसा नहीं है तुम रखा और वो टॉक्सिक सब्सटेंस बन गया, वैसा नहीं है। मान लो तुम रख के स्टोर कर दिया 2-3 दिन के लिए या एक दिन के लिए, तो नेक्स्ट डे के लिए हानिकारक है, समझ रहा है? क्लियर? तो वो कैसे ओवरकम हो सकता है कि कितना समय तक ड्यूरेशन में कॉन्टैक्ट रखा है या कितना टेम्परेचर में है, कितना ठंडा है या जो भी है, तो उस कारण से कॉपर भी हाइड्रोजन के साथ रिएक्ट कर सकता है, मतलब अपना रिएक्टिविटी को ओवरकम कर सकता है। इनडायरेक्टली तुम ये बोल सकता है हीरो को राक्षस से लड़ने के लिए मोटिवेट कर दिया और हीरो जाके मार के आ गया। मूवी में यही तो होता है, पहले हीरो पूरा मार खा रहा, मार खा रहा, मार खा रहा, एंडिंग में मोटिवेट होगा और किसी ना किसी तरह से मार देगा, वही कहानी। तो thus it is experimentally proven that copper react with lactic acid. और लैक्टिक Acid एक वीक Acid भी है, पहला बात, ऐसा नहीं जो कॉपर डायरेक्टली, uh, स्ट्रॉन्ग Acid के साथ रिएक्ट कर गया, वो भी नहीं है। लैक्टिक Acid एक वीक Acid है, तो लैक्टिक Acid भी वीक है, कॉपर भी लेस रिएक्टिव है, तो ज़्यादा फर्क नहीं है दोनों में, समझ गया ना? तो हल्का सा रिएक्टिविटी का फर्क है जो कि ओवरकम किया जा सकता है। कोई doubt? Clear?
Clear sir.
Next go number 2 क्या पूछा है? जे नेम द मेटल जो, sorry, name the gas which is released when an acid react with metal. Obvious हमारा hydrogen. Illustrate with an example, ये लो एग्जांपल बता दिया हम, ये ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, है ना?
हाँ।
और test for presence of gas वही लिखा, if you bring a burning candle near hydrogen gas it burns with a pop sound. कोई डाउट?
अब नंबर थ्री देखो क्या बोला है। Metal compound A react with dilute HCl. अच्छा ए बी सी का क्वेश्चन अच्छे से समझना, तुमको पता ही चल जाएगा ए बी सी क्या आएगा डिपेंडिंग ऑन प्रोडक्ट। देखो मेटल कंपाउंड ए, जो भी ए है, सपोज ए हम लिख रहे हैं, A plus dilute hydrochloric acid मतलब HCl to produce effervescence and the gas evolve extinguish a burning candle. अब ऐसा कौन सा गैस है जो आग को बुझाता है?
CO2।
तो ऑब्वियस बात है, पता चल गया इसमें क्या फॉर्म हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड। तो कोई अगर एग्जाम में पूछेगा ना ये कार्बन डाइऑक्साइड गैस का टेस्ट लिखो, तो कैसे पता चलेगा कार्बन डाइऑक्साइड गैस है? वही बर्निंग कैंडल को सामने लाओ, वो, वो कैंडल बुझ जाएगा, कोई डाउट? अगर कैंडल बुझ गया मतलब वो गैस क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड।
कार्बन डाइऑक्साइड
अब हम लोग को मतलब है सॉल्ट से, ठीक है। ऑब्वियस सा बात है, हाँ
कार्बोनेट होगा क्या? शायद एक कार्बोनेट होगा कोई भी चीज का।
हाँ ऑब्वियसली हम ये बता ही दिया ऑलरेडी। अगर कार्बन डाइऑक्साइड प्रोड्यूस हुआ है तो यहाँ क्या होगा, कहीं ना कहीं कार्बोनेट है, है,
हाँ।
है ना।
है।
अब तो कार्बोनेट प्लस Acid क्या फॉर्म करता है, salt plus carbon dioxide plus water.
हाँ।
अब यहाँ पे देखो सॉल्ट तुमको दिया है, क्या बोला, if one of the compound form is calcium chloride, तो सॉल्ट क्या है, सी ए सी एल टू। तो ऑब्वियस बात है यहाँ जो मेटल आएगा, मेटल का जगह क्या आएगा, कैल्शियम आएगा या नहीं आएगा?
हाँ।
तो ये एम क्या होगा, कैल्शियम कार्बोनेट, कोई डाउट? क्लियर?
नहीं सर, क्लियर सर।
तो ऐसे तुमको पता लगाना पड़ेगा और उसके लिए तुमको रिएक्शन दिमाग में होना पड़ेगा। जब पता चलेगा कार्बोनेट प्लस Acid है तो कार्बन डाइऑक्साइड प्लस वाटर बन ही गया। मेटल क्या आएगा, जो मेटल सॉल्ट में है। अब सॉल्ट में कैल्शियम है तो स्टार्टिंग में भी कैल्शियम ही रहा होगा, कोई डाउट? सबको क्लियर है?
हाँ।
हाँ भैया।
तो नोट्स में वही सॉल्यूशन लिखा हुआ देखो, the gas, और देखो लिखने का तरीका भी देखो, हम यहाँ लिखने का तरीका भी अच्छे से लिखा है ताकि तुम लोग को पता हो। क्वेश्चन में सब पार्ट्स था, अलग अलग क्वेश्चन था, तो हम लिखा कैसे, the gas evolve is carbon dioxide, बस अंडरलाइन कर देना। फिर metal compound is calcium carbonate और ब्रैकेट में फॉर्मूला लिख दिया हम। फिर देखो रिएक्शन देके हेडिंग दिया और फिर रिएक्शन लिख दिया, तो मिल गया three marks, one one one, या फिर not necessary three, two marks भी हो सकता है, हाफ हाफ वन, वो डिपेंड करेगा। हाई चांस है दो मार्क ही देगा, हाफ हाफ वन, ठीक है। पर सेबा में ये तीन मार्क में आया हुआ है। क्लियर? तो लिखने का तरीका ये है, फुल स्टेटमेंट नहीं चाहिए पर टू द पॉइंट होना चाहिए, और टू द पॉइंट में डायरेक्ट ये नहीं होना चाहिए carbon dioxide calcium carbonate. Teacher को कैसे पता चलेगा कार्बन डाइऑक्साइड किसका आंसर है? ठीक है,
ठीक है।
ठीक है सर।
तो ऐसे लिखिएगा carbon dioxide comma calcium carbonate comma reaction, नहीं चलेगा वो, उसमें मार्क्स नहीं मिलने वाला, सीधा काट देगा। भले टीचर को पता चल गया तुम किस सीक्वेंस में लिखा, बट फिर भी एक लिखने का फॉर्मेट भी मैटर करता है।
और पैराग्राफ चेंज नहीं करता पर्टिकुलरली आलू। पैराग्राफ चेंज करो, जब क्वेश्चन अलग पूछा तो पैराग्राफ अलग करो।
करेगा नेक्स्ट टाइम से।
अब देखो what do all acids and bases have in common तो अभी तक हम लोग बहुत सा acid और Base पढ़ा, क्या कॉमन था सब में? हम acid का एग्जांपल लेते हैं, देखो।
गैस।
Acid Base क्या क्या पढ़ा? H C L H two S O four फिलहाल पर्टिकुलरली ये दो ही acid पढ़ा है। और Base में तो बहुत पढ़ लिया।
सर लैक्टिक भी पड़ा है अभी।
एन ओ एच हाँ नहीं फॉर्मूला नहीं, हम फॉर्मूला वाइज बोल रहा है। N O H C O H two M G O H two etcetera आया ना?
हाँ।
तो देख के बताओ क्या कॉमन है?
सर acid में हाइड्रोजन कॉमन है और Base में सर क्या ओ एच कॉमन है?
ओ एच तो सबको दिख रहा है Base Base में ओ एच कॉमन आ रहा है और acid में एच एच कॉमन आ रहा है हाँ।
हाँ।
तो इसका मतलब यह है जिसमें एच है वो acid है।
हाँ भैया। नहीं।
जैसे कि एक एग्जांपल लेते हैं। N H three N C H three C O O H बताओ, इसमें कौन सा acid है, कौन सा Base है?
N H
N H three क्या है?
नीचे वाला Base है।
N H three base है।
और C H three C O H acid है। इसका कॉमन नेम मालूम है?
Acetic acid.
Acetic acid इसको दूसरा शब्दों में इथानॉल भी बोला जाता है। इसका बारे में चैप्टर फोर में आने वाला है। पर ये ध्यान रखो, इथानॉल यानी कि एसिटिक acid का ये sorry not ethanol ethanoic ethanoic acid ethanoic बोलते हैं। तो C H three C O H formula याद रखना है। एसिटिक acid क्या होता है? C H three C O O H ठीक है? और ये हो गया Acid तो हम ये नहीं बोलना चाहता कि जिसमें तुमको फॉर्मूला में ओ एच दिख रहा है, वो Base है ही। हाँ हालाँकि ये सब Base है तो तुमको कैसे पता चलेगा कौन सा Base कौन सा acid इसमें बाद में आता है। पर फ़िलहाल ये ये दो को भूल जाओ, इसमें बाद में बताएगा क्यों acid क्यों Base है। फ़िलहाल इतना ध्यान रखो, यस, इसमें क्या है? H plus ions है। इसमें क्या है? O H minus ions है। तो ये दो आयंस है जो बताता है कि ये acid है और ये Base है, कोई डाउट? यानी कि जिस भी कंपाउंड में H plus ions पाया जाता है वो acid, और जिस भी कंपाउंड में OH माइनस आयन पाया जाता है वो Base, कोई डाउट? क्लियर?
हाँ।
सबको क्लियर? प्राची,
हाँ भैया।
दिया, रजनीन, कृष्णा,
हाँ सर।
ठीक है। तुम्हारी दीदी का कॉलेज चालू हो गया कुशल?
नहीं भैया।
केसी दास में तो हो गया ना एडमिशन?
केसी सास नहीं जीसीसी में हुआ है।
जीसीसी में हुआ है?
हाँ भैया।
तो वहाँ एडमिशन करवा लिया?
हाँ हो भी गया।
चलो बढ़िया है, अच्छा कॉलेज मिल गया। ठीक है, चलो अब आओ एक्टिविटी 2.8। बुक कहाँ गया? सबको दिखाई दे रहा है? I think सबको पता ही चल रहा है। नीचे एक सोल्यूशन लिया, वो सोल्यूशन क्या है? HCl। नीचे रबर कॉर्क रखा, रबर कॉर्क में क्या अटका दिया? नेल। ये डायग्राम समझ लो, एग्जाम में आने से खुद से बना नहीं सकेगा, कुछ खास नहीं है। देखो एक वेसल लेना है और वेसल में रखा, देखो एक कॉर्क ले लिया, कॉर्क क्यों लिया? ताकि नेल को अटका सके और कुछ नहीं। ठीक है, तुम बिना कॉर्क के अटकाना चाहता अटकाओ, कोई प्रॉब्लम नहीं है। और इस नेल में क्या किया, वायर कनेक्ट कर दिया, वायर को बैटरी से कनेक्ट किया और बैटरी को बल्ब से। डन। इस सेटअप में किसी को प्रॉब्लम है?
हाँ। नहीं।
अब बस ये देखना चाहता है कि स्विच ऑन करते ही बल्ब जलता नहीं जलता। तो ऑब्जर्व करेगा, जब डाइल्यूट HCl solution था तो बल्ब जला, ठीक है, पर जब डाइल्यूट HCl को हम लोग ग्लूकोज से रिप्लेस किया या अल्कोहल से रिप्लेस किया तो बल्ब नहीं जला, ठीक है, ओके।
हाँ।
तो हम लिखा क्या एक्टिविटी में, we take a dilute HCl solution, nails, wires, bulbs, batteries, etc. and set up an electric circuit as shown in figure.
sir change करना बोलते हैं।
Show कर रहा है as shown in figure, हम फिगर बना दिया। अब तो the bulb starts glowing in the cases the solution is acid. जब वो solution acid है तो बल्ब ग्लो होता है, यानी कि जलता है, which indicates that there is flow of current through the solution. यानी कि दो, दो नेल एक दूसरे के साथ टच में नहीं है, ये दो नेल एक दूसरे के साथ कांटेक्ट में नहीं है, बट इस सॉल्यूशन के थ्रू इलेक्ट्रिसिटी पास हो रहा है, हाँ या ना, इलेक्ट्रॉन्स पास हो रहा है, इसलिए बल्ब जल रहा है। कोई doubt? That means the current is carried by the ions in the solution.
नहीं sir.
Done? Clear? Clear?
हाँ भैया एक बार वापस समझाइए ना पूरा एक्टिविटी।
हम यहाँ से दिखा देंगे, ये एक नेल है, ये एक नेल है, ठीक है,
हाँ।
इसमें HCl solution है। आ, वायर, हम वायर को रैंडमली कनेक्ट करा रहे, रैंडमली बनाओ तो ढंग से तो बनाओ। ये बल्ब है, ये की है और यहाँ कहीं बैटरी है, ठीक है। हम स्विच ऑन करेगा तो हम देखेगा ये बल्ब जल रहा है।
ठीक है।
ऑब्वियस बात है, हमको मालूम है इलेक्ट्रॉन्स फ्लो होता है, तो इलेक्ट्रॉन्स मान लो यहाँ आया, यहाँ से सॉल्यूशन में इलेक्ट्रॉन्स गिरा, अब इस यहाँ से इस नेल तक ट्रांसफर तो होना पड़ेगा ना, ऐसे तो बल्ब जलेगा नहीं।
हाँ।
तो कौन ट्रांसफर कर रहा है? HCl solution है ना,
हाँ।
हाँ।
पर HCl में क्या है? H plus है ना, है या नहीं? तो वही बता रहा है जो आयोन्स है जो इलेक्ट्रॉन्स को कैरी करता है एक जगह से दूसरा जगह।
है।
डन।
डन।
देखो since acid contains H plus ions, so that means acid produce H plus ions in solution. अब उसी acid को अगर हम लोग रिप्लेस करें Base से, पर ये थोड़ा सा हम गलत लिखते हैं बाद में, not particular Base, अगर उसी सॉल्यूशन को हम लोग रिप्लेस करें ग्लूकोज या अल्कोहल से, बल्ब नहीं जलेगा। क्यों
नेगेटिव आया।
माइनस रहता है वो एच माइनस होगा।
नहीं बताओ?
बेसेस होता होगा।
वैसे एक सेकंड पहले सोच लो, हम बताता देखो, ग्लूकोज या अल्कोहल पानी में आयन से रिलीज नहीं करता, they do not release ions in water. तुमको आगे जाके मिलेगा चैप्टर फोर में जो कार्बन कंपाउंड, जैसे ग्लूकोज और अल्कोहल कार्बन कंपाउंड है, and they do not associate ions in water, ठीक है। तो उसी पानी में आयन से रिलीज नहीं करता है, तो उस इलेक्ट्रॉन्स को कैरी कौन करेगा? इलेक्ट्रॉन्स तो आयंस के थ्रू पास हो रहा है, ठीक है, क्लियर।
हाँ।
यानी कि अगर हम लोग acid का जगह अगर NaOH रखता, क्या बल्ब जलता?
नहीं।
शायद सर नहीं चलता।
नहीं।
चलता। NaOH भी तो आयंस रिलीज करता है, वो OH माइनस रिलीज कर रहा है, Na plus release कर रहा है, पर आयंस तो रिलीज कर रहा है, तो भी बल्ब जलता।
हाँ।
हम बस वही एडिट करवाएगा, यहाँ पे लिखा देगा हम क्या लिखना है, पर हम वही बोलना चाहता है कि acid और Base का केस में करता है, पर यहाँ पे Base का ब्रैकेट में ग्लूकोज और अल्कोहल लिखा है, तो glucose and alcohol are also carbon compounds and carbon compounds do not dissociate ions in water. ये चैप्टर फोर में मिलेगा, वो लोग आयन से रिलीज नहीं करता पानी में, इस वजह से सिंस आयंस नहीं है तो इलेक्ट्रॉन्स को कैरी करने वाला कोई नहीं है, जबकि acid और Base they dissociates in water, मतलब वो लोग पानी में आयंस रिलीज करता है और वही आयंस इलेक्ट्रॉन्स को कैरी करता है, ठीक है, कोई डाउट? तो एग्जाम में इसी पे बेस्ड अच्छा क्वेश्चन आया हुआ है, तुमको तीन फोटो बना दिया, एक में Acid, एक में Base और एक में ग्लूकोज, और पूछा कौन सा केस में बल्ब जलेगा, और जस्टिफाई करने दिया है तीनों को, यही आंसर लिखना है। क्लियर? पहला दो case, हाँ Acid और Base में जलेगा because they dissociates ions, ठीक है, and due to the presence of this ions current flow हो रहा है, जबकि ग्लूकोज में आयंस डिसोसिएट नहीं करता।
सर Acid और Base
डन, क्लियर है इतना?
डन।
ये हम एडिट करवा देगा, पहले तुम लोग जेरोक्स निकालो सब लोग, फिर हम करवा देगा।
हाँ।
तो ये कॉन्सेप्ट से एग्जाम में क्वेश्चन आता भी हम दिखा देता है, क्वेश्चन होना चाहिए मेरे पास, हम देख लेता है, यानी Acid Base test PDF, नहीं वो दूसरा जगह है, ये ले लो ना, चलो ये बताओ, ये एक सेटअप दिया है, इसी पे बेस्ड है याद रखना, बस यहाँ पे डायग्राम में एच सी एल का जगह एन ए ओ एच लिया है, हाँ सेम डायग्राम है, खाली एच सी एल का जगह एन ए ओ एच लिया है। बताओ कौन सा ऑप्शन होगा, ए बी सी या डी, बताओ।
Sir two only, option C.
अच्छा इसमें एरर यही है, देखो एक हिसाब से देखो, अगर ये एन ए ओ एच का जगह हम क्या डालता, एच सी एल डालता, तो ऑप्शन टू सही है, इसलिए ओनली टू आता, ठीक है, कोई डाउट। बट यह एन ए ओ एच है तो मेरा करेक्शन ये होगा ऑप्शन टू में, ये एन ए ओ एच होगा, N A O H is a strong base, ठीक है, and furnishes ions for conduction, कोई डाउट। तो ऑप्शन वन गलत इसलिए because electrolyte Base है, Base में भी कंडक्ट होगा। ऑप्शन टू सही है और ऑप्शन थ्री रॉन्ग है because circuit complete है, और option four but will not glow because it depends upon the type of electrolytic solution. पहला बात बल्ब ग्लो होगा because एन ए ओ एच है, ठीक है, कोई डाउट। अगर रैंडमली देता एक्स तब हम लोग ऑप्शन फोर करेक्ट बोलता, तो यस डिपेंड करेगा, पर हमको पता है एन ए ओ एच है तो बल्ब तो ग्लो होगा ही, कोई डाउट। तो ये टू राइट है यानी कि टू ओनली, कोई डाउट, क्लियर।
ठीक है।
या मैं एरर दे दिया, या तो डायग्राम में इसको एच सी एल बनाना पड़ेगा या तो आंसर सही करो, जो भी है, ठीक है।
ठीक है।
कोई डाउट सबको? तो वही समझा ना, जो HCl और NaOH ये दो केस में होगा एंड ग्लूकोज और अल्कोहल का केस में नहीं होगा because glucose और अल्कोहल वाटर में आयन्स डिसोसिएट नहीं करता, ये चैप्टर फोर में मिल जाएगा। ठीक है? भले वो लोग Base है but they do not dissociate ions in water because they are carbon compounds या कोवेलेंट कंपाउंड भी बोलता है, जो चैप्टर फोर में मिलेगा। डन आगे बढ़े हम, ये मैं एडिट करवा देगा। आगे बढ़े हम। कोई डाउट
हाँ।
हाँ।
अब तो एक्टिविटी 2.9 समझो अच्छे से।
नहीं।
मेरा कमर बैठ बैठ के। Take one gram of solid NaCl in a dry test tube and add some concentrated H2SO4 तो NaCl में क्या मिला है? कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 मिला है, ठीक है। What do you observe अब देखो NaCl solid form में डाला है H2SO4 aqueous form में डाला है, यानी कि हल्का सा पानी है, हल्का सा मात्रा में। हालाँकि H2SO4 concentrated है मतलब पानी का मात्रा काफ़ी कम है तो H2SO4 तो क्या इसमें डबल डिस्प्लेसमेंट लगेगा?
हाँ।
बताओ क्या होगा डबल डिस्प्लेसमेंट हम पेन कहाँ रख दिया? देखो Na किसको डिस्प्लेस करेगा?
एन फोर हो गया। H Two O
hydrogen.
तो बन गया Na2SO4 अब बच्चा ये Cl और H क्या बनेगा?
HCl
और ये जो HCl release हुआ ना, ये गैस का फॉर्म में रिलीज़ हुआ, ठीक है? ये भी ध्यान रखना। ये जो HCl release हुआ, ये HCl gas बनकर रिलीज़ हुआ। तो we observe that HCl gas is released along with Na2SO4 जिसका नाम है सोडियम सल्फेट, ठीक है? क्लियर? तो ये रिएक्शन बड़ा बात नहीं है, ये तो तुमको रैंडमली भी देता तो तुम लोग सक जाता। बट याद रखना यहाँ पे HCl gas form में। ये स्टेट ध्यान रखना, जहाँ जहाँ हम स्टेट लिखा है मतलब इंपॉर्टेंट है स्टेट, एग्ज़ाम में पूछ सकता है। Now test the gas HCl। अब देखो HCl acidic है या नहीं? अब देखो जब हम लोग रिएक्ट करवाएगा, एक गैस रिलीज़ होगा, तो ड्यूरिंग एक्सपेरिमेंट थोड़ी पता है जो गैस निकला वो HCl है, क्या वो तुमको पता है?
नहीं।
मतलब वो गैस एसिडिक है या बेसिक तुमको नहीं मालूम। ऑब्वियसली तुम जब रिएक्शन लिखेगा तो पता चल गया हाँ HCl release हुआ होगा, पर जब कर रहा हो तब तो पता नहीं। हम मिला दिया NaCl और H2SO4 को और एक गैस रिलीज़ हुआ। अब वो गैस एसिडिक है या बेसिक ये पता लगाना है, कैसे पता चलेगा? देखो test the gas evolve with dry dry blue litmus. Dry का मतलब क्या है?
सूखा।
सूखा। और HCl एक गैस है, वो भी ऑब्वियस बात है, ड्राई है, हाँ इसमें आ रहा है। तो ये ड्राई HCl gas है और इसको ड्राई ब्लू लिटमस के साथ मिलाएगा तो देखो the colour of the blue litmus do not change. हमको मालूम है जो Acid क्या करता है, ब्लू को
रेड बनाता है।
रेड बनाता है। तो हमको मालूम है HCl acid है, उसका बावजूद भी ये ब्लू से रेड नहीं बना। क्यों? Because blue litmus भी ड्राई था, HCl भी ड्राई था, यानी कि due to absence of water HCl अपना एसिडिक प्रॉपर्टी नहीं दिखा सका।
न्यूट्रल।
हम लोग बोला ना HCl पानी में H plus ion release करता है, पर सिंस पानी नहीं था तो HCl अपना प्रॉपर्टी नहीं दिखा सका। कोई डाउट? तो the colour of the blue litmus do not change because acids do not show acidic property in absence of water. कोई डाउट? क्लियर?
सर।
हाँ।
तो ये एक्सपेरिमेंट से हमको यही पता चल रहा है कि acid बिना पानी के अपना प्रॉपर्टी नहीं दिखाता है, acid में पानी मिलाना ही पड़ेगा। सेकंड देखो number B, wet blue litmus. Wet का मतलब क्या है? पानी आ गया। That means it changes to red because acid shows acidic properties only in presence of water. कोई डाउट? सबको ये क्लियर है नंबर टू का ए बी? ठीक है।
हाँ।
नंबर थ्री देखो, नंबर थ्री में क्या बोला? What do infer about the acidic behaviour of dry HCl gas and HCl solution? Obvious बात है, अगर HCl gas dry है तो वो एसिडिक प्रॉपर्टी शो नहीं करेगा, पर अगर HCl solution है मतलब इसमें पानी है, सो ये एसिडिक प्रॉपर्टी शो करेगा। कोई डाउट? ऊपर वाला ही चीज है, बस अलग से पूछ लिया।
नहीं सर।
सबको यहाँ तक क्लियर है?
बेसेस में भी होता है क्या?
एक बार ये देखो। हाँ
बेसेस में भी अपना प्रॉपर्टी तभी शो करता है जब पानी ऐड हुआ होता है।
हाँ आएगा, उसका भी आएगा ऑब्वियसली। इसलिए साबुन Base है, नहाता है तो पानी से तो फेन निकलता है, पानी बिना पानी के तुम नहाएगा? बिना पानी साबुन के इस्तेमाल करेगा? कपड़ा धो रहा है, वॉशिंग सोडा और पानी, पानी तो इस्तेमाल करता ही है ना हम लोग हर जगह।
पा, पानी चाहिए ही चाहिए।
बस Acid और Base दोनों ही अपना प्रॉपर्टी पानी के एब्सेंस में शो नहीं करता। डन।
Done sir.
तो ये क्वेश्चन किसी भी तरह से एमसीक्यू, एसर्शन रीजन या केस स्टडीज में ला सकता है। तो याद रखना, अगर ड्राई है तो शो नहीं करेगा, वेट है तो ही एसिडिक प्रॉपर्टी शो करेगा या बेसिक प्रॉपर्टी शो करेगा। डन। और तुम लोग मेरा लिखने का तरीका भी तुम देख सकते हो। ऑब्वियसली हम यहाँ पे क्वेश्चन भी उतारा है, तुम क्वेश्चन नहीं उतारना है, पर देखो नंबर ए ड्राई HCl और हम वैसे आंसर लिख दिया, HCl solution वैसे आंसर लिख दिया, ड्राई ब्लू लिटमस आंसर लिख दिया, वेट ब्लू लिटमस आंसर लिख दिया। समझ गया? तो लिखने का तरीका वही है, जैसा पूछा वैसा टू the point answer लिखो, ना ज्यादा शॉर्टकट ना ज्यादा इलाबोरेट करना है। कोई डाउट? जैसे कि लास्ट क्लास में एक क्वेश्चन था, हाँ आ, वो वाला आ, जिसमें ये पूछा था compare the length of small intestine in herbivores and carnivores, हाँ या ना?
हाँ।
कंपेयर मतलब क्या, कौन बड़ा कौन छोटा,
हम्म।
और देख के पता चल रहा था हाफ प्लस हाफ मार्क है।
मार्किंग स्कीम से। चलो वन प्लस वन है तो भी। कंपेयर बोला तो जस्टिफाई करने का ज़रूरत है? जस्ट बता दो ना किसमें बड़ा होगा।
हाँ।
ठीक है?
सिर्फ जस्टिफाई नहीं करना था।
नहीं बोला ना कंपेयर बोला है। कंपेयर का मतलब क्या है? हम पूछेगा कौन बड़ा है दोनों में से, तुम क्या बोलेगा?
सर हार्बीवोरस का ही ज्यादा बड़ा है उसमें।
खत्म ना आंसर। हालाँकि मार्क्स दिया सबको, कोई प्रॉब्लम नहीं है जस्टिफाई किया है बट ठीक है।
सर हमें लगा जस्टिफाई
मार्किंग स्कीम भी देख लेना और कुछ नहीं। चलो जस्टिफाई किया अच्छा है, कोई प्रॉब्लम नहीं। पर एक दो स्टूडेंट नहीं भी किया, हम देखा है, जैसे कि अपना कुशल। तो मार्क्स मिलेगा because compare बोला है जस्टिफाई नहीं पूछा है। डन तो हम बस पैराग्राफ चेंज करके उसी को फुल में लिख देगा। पक्का? और वो लिख देना अंडरलाइन कर देना, किसका लार्जर अंडरलाइन देन किसका। तो वो अंडरलाइन करने पे टीचर पूरा स्टेटमेंट नहीं पड़ेगा, वो अंडरलाइन वर्ड से ही समझ जाएगा तुम क्या लिखा है। मेन वही अंडरलाइन करना। अंडरलाइन करना स्किप मत करना साइंस सोशल दोनों में।
हार्बीवोरस और लार्जर को
हाँ?
हार्बीवोरस और लार्जर को अंडरलाइन कर देगा।
हाँ हार्बीवोर्स लार्जर देन कार्निवोर्स जो भी है, देख लेना।
कार्निवोरस और स्मॉलर को।
अब यार देखो नोट अब देखो, जो रियल वातावरण है रियल एनवायरनमेंट है, हम लोग सपोज़ टीचर क्लासरूम में दिखा रही है या लैब में दिखा रहा है। अब लैब में जो हम लोग का एयर है, उसमें वाटर वेपर होता है, नहीं होता है?
हाँ।
तो जब एच गैस रिलीज़ होगा ऑब्वियस बात है वो एटमोस्फियर का वाटर वेपर के साथ मिक्स होगा।
हाँ।
तो क्या एच गैस ड्राई रहा?
नहीं।
नहीं।
तो क्या टीचर तुमको दिखा सकेगा कि ड्राई का केस में कैसे शो नहीं करता, दिखा पाएगा?
नहीं।
नहीं।
मतलब तुम जो एच गैस कलेक्ट किया, वो यूजुअली वाटर वेपर के साथ मिक्सड है, कोई डाउट? तो टीचर को अगर एक्सपेरिमेंट दिखाना है, पहले उस वहाँ से वाटर वेपर को रिमूव करना पड़ेगा।
हाँ।
तो देखो if the climate is very humid we pass the HCl gas produce through a guard tube जिसको ड्राइंग ट्यूब भी बोलता है कंटेनिंग कैल्शियम क्लोराइड अब यहाँ पे कैल्शियम क्लोराइड को याद रखना, ये एमसीक्यू में डाल देता है बहुत बार। ये एक ड्राइंग एजेंट है। ये क्या करता है, सारा वाटर वेपर को एब्जॉर्व कर लेता है। ठीक है? तो तुम देखो बुक में मिल जाएगा तुमको। सॉरी बुक कहाँ गया? ये देखो गार्ड ट्यूब नीचे साइड में बनाया हुआ है। स्टूडेंट लोग छोटा छोटा चीज़ स्किप कर देता है, पता है? छोटा छोटा चीज़ इंपॉर्टेंट है। पर्टिकुलरली स्टेट बोर्ड का स्टूडेंट तो कंप्लीटली स्किप करता है। तो एक गार्ड ट्यूब है जिसमें क्या है? कैल्शियम क्लोराइड तो जब एच गैस को इससे पास करता है तो पूरा एच गैस आर पार होके निकल जाता है और वाटर वेपर यहाँ पे एब्जॉर्व कर लिया जाता है। ठीक है? कोई डाउट?
ठीक है।
तो इससे केस स्टडीज़ अच्छा बन सकता है। इसको भी एक पॉइंट में कहीं ना कहीं डाल सकता है ये वाला।
ये मान लो एचसीएल गैस ड्राई, कोई भी चीज बोल देगा रैंडमली, ऐसा नहीं जी यहीं से पूछे, बोल देगा कोई कंपाउंड लिया और वेट हो गया गैस गैस फॉर्म में, कोई भी चीज लिया, तुम उसको ड्राई करना है, तुम क्या करेगा या कौन सा कंपाउंड का इस्तेमाल करेगा उसको ड्राई करने के लिए? सीधा आंसर है कैल्शियम क्लोराइड। ठीक है, तो ये रैंडमली कहीं भी पूछा जा सकता है, तो याद रखना कैल्शियम क्लोराइड एक ड्राइंग एजेंट है। ठीक है, सबको क्लियर है ना क्या बोलना चाहता है?
हाँ।
हाँ सर।
प्राची, केसर, रजनीन एंड दिया,
हाँ भैया।
पक्का?
हाँ। हाँ।
आज का क्लास यहीं तक रहेगा, acid in water next class देखेगा, यहाँ तक देखो पहले, कोई डाउट है क्या? प्राची रुकना, तुमको तुम्हारा डाउट क्लियर करा देगा मैथ्स वाला। यहाँ तक देख लो, आज का क्लास यहीं तक देखेगा, किसी को डाउट है तो पूछ सकता है, वीडियो पॉज कर खत्म करा मतलब।